नमस्कार गाइस, बुलिश्पल मास्टर में आपका स्वागत है, बात करेंगे मंडे को मार्केट गेप अप ओपन हो रहा, गेप डाउन हो रहा, या भी साइड वेज ओपन होगा, कल के वीडियो के अंदर आपको लाइफ रूप के साथ दिखाऊंगा गाइस, गेप अप का लोग बहुत बड़ा मार्केट रोकट बनते हुए दे, गेप डाउन में भी फसे थे, लाइफ ग्रूप के साथ दिखाऊंगा गाइस, तो यहाँ पे काफी मज़ा आने वाला है आपको, निफ्टी के लेवल्स निकालेंगे, बैंक निफ्टी के मिड्केप, निफ्टी की एक्सपाइरी है, बैंक एक्स की एक्सपाइरी है, मार्केट में, ग्लोबल मार्केट क्या कह रहा है, OI, PCR, इंडिया विक्स, क्रूड ओइल, सारी चीज़ेंट देखेंगे, गॉल्ड में भी हमने ट्रेड किया था, मॉर्निंग में हमने डाउन साइड का ट्रेड किया था, ओल्रेडी बता दिया कि भाई, मार्केट कल ओल्रेडी दे चुका है, प्रॉफिट जिसको कॉल साइड में, गैप अप में मिल गया, वो भी प्रॉफिट बुक करके, एंज्योई करो, कल का प्रॉफिट मार्केट को नहीं देना, कमेंट करके जुरूर बताना, कहीं आप तो आपको क्या बताया live group बताना बहुत ज़रूरी है तो सबसे पहले yesterday yesterday हमने gold में भी trade किया crude में भी trade किया कल का तो fire ही हो गया लेकिन देखू guys सबसे important बात ये है कि advance video बनाया था 3 बज़ के 26 मिनट पर video बना के आपको बता दिया एस पर data के इसाब से gap up बता रहा था आपको बता दिया कितने बज़े तीन बज़े बता दिया तीन बज़े हलका सा rejection के कारण छोटा gap up हुआ हलका सा rejection के कारण छोटा gap up हुआ और निफ्टी Sunsex में तो अपन gap up की ज़्यादा उमीद नहीं कर सकते थे क्योंकि मार्कीट के अंदर CPI data वगेरा जो भी डिटेल्स आया सारा आपको बेजा था मोर्निंग में आपके लिए 8 बज़े वीडियो भी बनाया था 7 बज़े 30 मिनट पर आज का direction बता दिया कि भी यह क्या open होने वाला है क्या होगा कहां पर plan करेंगे हर एक चीज वहां पर बता ही थी market क्यूं कल market rocket बना और उसी के चलते-चलते यह देखो आपको gap up देखने को मिला है और यह भी बताया कि भया morning में 10 बज़े से पहले ctc rules को properly follow करना और इतना बड़ा not बेजा था आपको 8 बज़ के 45 मिनट पर please not today Friday मतलब game changing day so please not जो market ने कल दिया है आज वापिस मत देना कल जितना profit हुआ उसको sap रखना today big risk नहीं लेना and sunset की expiry है तो asl hunting भी करेगा be carefully sap trade करेंगे guys asl hunting तो बहुत देखने को मिली होगी और scalping वालों को तो भाया मज़ए आ गया होगा upside और downside के कोई भी levels active नहीं हुए आपको levels बेजेते हैं कि भाई अगर यह 15 मिनट की candle से बाहर निकलेगा बैंग निप्टी का levels बैंग निप्टी level active हुआ यह निफ्टी का गाईस देखो चार्ट दिकरा आपको निफ्टी का levels संसक्स के levels बैंग निप्टी के levels फिन निप्टी के levels कि भाई जब तक इस डब्बे से बाहर नहीं निकलेगा मतलब यह कल की जो लाश्ट लाल वाली candle से बाहर ही नहीं निकला पूरा sideways closing कर दिया पूरा sideways closing कर दिया इसलिए फुल डे लाइव था आपके साथ एवरी डे लाइव रहता हूँ फिन निप्टी का भाई पूरा दिन पूरा sideways सब कुछ sideways सब को खा गया तो फ्राइडे मतलब आपने देख लिया फ्राइडे ऐसा होता है लेकिन कभी-कभी आप फ्राइडे को बिग रेली देख लेते हो बहुत बड़ा रोकेट बनते हुए बहुत गिरते हुए तो बहुत संसक्स में भी तो कभी-कभी फायर दिखाना पड़ेगा मार्केट को अब इंपोर्टेंट बात है कि अपने को क इसके बाद गाइस देखो आपको यहां पे लेवल्स बेजे थे और मॉर्निंग में हमने डाउनसाइड का ड्रेट भी प्लैन कर लिया दोसो असी का हमने 82900 का पी-साइड एजूकेस्टनल लेवस इस एजूकेस्टनल कोल पुट के लिए मुझे कोई फोलो मत करना जब तक आप सीखो गए नहीं सक्सेसफुल नहीं बन सकते यह सच्चा ही है बट यहां पे बिल्कुल फ्री ओप कोस्ट हर एक चीज का सपोर्ट मिलता है हमने डाउनसाइड भी फायर किया था स्कैल्पिंग मुवमेंट और यहां पे आपको लेवल्स बेजे आगें 10 बजे जब मार फिफ्टी पसेंट यहां पर टार्गेट मिला अपने को गॉल्ड के अंदर अगर आप फोरेक्स डेडिंग में इंट्रेस्टेड हो तो कमेंट करके बताना क्योंकि सामको 6-7 बजे में फोरेक्स में लाइव आता हूं एक जो न्यूस वाइरल हो रही थी वो भी मैने आपको बेजदी की 16 और 17 तारीक को कुछ लोग बोलेंगे की बिया holiday है holiday है नहीं है वो सारी चीजें आपको automatically message आ जाता है लेकिन यहां पर जो भी मुझे दिखाई दे रहा है settlement holiday मतलब market तो चलेगा settlement holiday है इस चीज़ को याद रखिएगा कोई भी मेरे नाम से आपसे पैसा वैसा मां करना अगेन वीडियो को like and comment जरूर कर देना आप new हो तो बिल्कुल subscribe कर लेना कहीं आप देखो zero to hero live में थे कहीं आपने वो live तो मिसना कर दी तो मज़ा आएगा इंडिया विक्स क्रेश हो रहा था इसका भी update दिया data match नहीं हो रहा था वो भी update दिया अब देख लो भाईया crude oil यहां पर crude oil यहां पर जलवा दिका रहा है तीन बचे आपको crude oil के भी level भेज दिए ठीक है ना यहां पर हर एक चीज का यहां पर support मिलता है यहां पर आप देख सकते crude oil को यह लो जी crude oil क्या कर रहा है market rocket बन रहा है दीरे-दीरे retest लेने की कोशिज कर रहा है कुछ भी fire होग कोई आप से टिप के लिए कोई पैसा मांगता तो समझ लेना वहां पर समझ लेना कि बहुत माइनर नहीं बहुत मैजर गलती कर रहे हो आप इस चीज को हमेंसा ध्यान रखिएगा सबसे पहले बात करेंगे global market की global market का क्या scenario है तो सबसे पहले मैं global market पे जाता हूँ global market टोड़े यूरोपियन मार्केट थोड़ा बुलिश ओपन होता है ना अभी देखते हैं क्या करता है और एक बात देखेंगे गाई जो इंपोर्टन कुछ निउस तो नहीं है आज कोई भी निउस नहीं है कल चार डाटा आये थे कल चार जो निउस थी निउस साइडवेज क की बात करते हैं तो यूस मार्केट और यूरोपियन मार्केट दोनों यहां पर बुलिश दिख रहा है यूस मार्केट की बात करें तो अभी डाव फ्यूचर सी दिखाई दे रहा है साट पॉंट के आसपास यूरोपियन मार्केट की बात करता हूं तो यहां पर साइडवे मेजर नेगेटिव नहीं कह सकते हैं और इंपोर्टेंट बात यह है कि जो ओइस तो थे जो आपको बताया था कि भाया अपसाइड के लिए अपना मार्केट जो क्लोजिंग हो रहा है वो अपसाइड के लिए नहीं होगा मैकस पैन भी दिखा रहा था और आपको पहले मैसेज कर दिया था कि अगर आप चाहते हो इसका वीडियो बनाओ तो वह बनाओ तो वह यूट आप सीरीज चल रही है बिल्कुल तो बहुत कुछ लर्निंग आएगगी फिरीमेच शीकना चाहते हो तो वहाँ जाओ सीको और फायर करो तो मैक्स पैन का भी वीडियो लेके आऊँगा सबसे पहले बात करेंगे निफ्टी की निफ्टी का OI क्या के रहा है निफ्टी का OI ओल आवर OI देखूंगा तो मिन निफ्टी का 25,400 का पावरफुल रजिस्सिंस मुझे दिखाई दे रहा है PCR अभी भी इसका बुलिश है आपने देखा होगा मार्केट ओपन हुआ हलका सा रेजेक्शन वो पहली कैनल से बाहर नहीं निकल पाया और पावरफुल जो सपोर्ट है वो या 25,200 और 25,300 का बन चुका है बैंग निप्टी की बात करता हूँ तो बैंग निप्टी 52,000 का पावरफुल रेंज है और उसके बाद 51,000 PCR 1.50 प्लेस में है तो सबसे पहले मैं जाता हूँ बैंग निप्टी के चार्ट पे चलो यहाँ पर सब मिक्सप में चार्ट है चलते हैं बैंग निप्टी से पहले गाईज निप्टी से पहले मैं इंडिया विक्स भी आपको दिखा देता हूँ इंडिया विक्स दिरे दिरे डाउन आ रहा था आपने आज देखा होगा कि यार प्रीमियम जो है मुझे इतना क्यों डीके हो रहा है प्रीमियम माइनस में क्यों जा रहा है तो ये विक्स की वज़े से हुआ बार-बार में आपको अपडेट कर रहा था लाइव में भी बता रहा था निप्टी की बात करता हूँ तो सबसे पहले जो आपको बताया था कि भाईया डाटा इस डाटा इस क्या है मिसमेच डाटा मिसमेच था निफ्टी देको माइनस में संसेक्स माइनस में मतलब प्लस और माइनस जब ये चीज़ें दिखती है तो यहाँ पे थोड़ा इस इंसान को डर होना चाहिए नमबर टू कि निफ्टी का आज वीकली टाइम भी क्लोज हो चुका है प्लस डे टाइम भी क्लोज हो चुका मतलब सात दिन में पिछली जो कैंडल हमें बेरिश एनगल फिंग दिखाई तो इस बार ये सात दिन की कैंडल कहां पे आपन और कहां पर क्या recover कर गई क्या मार्केट sideways हो गया क्या हो गया वो चीज देखने तो सबसे पहले मुझे देखना है डजय टाइम प्रेम पर मार्केट ओपन होता है पर जैसे यहां पर यह मुझे दिखा रहा है और वीकली टाइम प्रेम की मैं अगर बात करता हूँ तो वीकली टाइम प्रेम के अंदर मुझे अपना निफ्टी रीटेस्ट करते हुए नजर आया है मार्केट में बेरी चैन गल्पिंग बनता है यह लाल केंडल बनती तो कंप्रोमेशन हो जाती लेकिन यह कंप्रोमेशन का टाइम फैल हो गया और फैल होते हुए मार्केट यहां पर रीटेस्ट करके बाहर की तरफ निकल गया लिवल सकता है क्या कंवगोगा यह घयप दाउन होगे तो करते हैं कर कांप कापन होगा ा यह घ्यपडाउन तो सबसे पहले जो मुझे दिखाई दे रहा है guys वो हल्क आसा यहां पर rejection का market दिखा रहा है लेकिन ना तो यह आज का high तोड़ पाया है ना ही आज का low तोड़ पाया है तो market आपका हो रहा है sideways open Monday को market आपका sideways open होगा sideways का मतलब यह है कि आप या call लेके गए हो या put लेके गए हो दोनों में premium खाएगा दोनों में premium खाएगा यहीं कहीं आसपास में open हो जाएगा ठीक है ना जब तक upside में 25,430 का level नहीं break होगा हम upside का plan बिलकुल नहीं करेंगे और 25,300 का level तोड़ेगा तो हम downside का plan करेंगे जो कोई मज़ा आएगा और downside के लिए guys पूरा पूरा मेदान खुला पड़ा है 100,000 point की range में अपने को दो target यहां पे नजर आ रहे हैं दो support measure नजर आ रहे हैं जो कि हमें यहां पे देखने को मिल सकते हैं निफ्टी के chart बड़े ही खूबसूरत chart है guys और market ने हलका सा flag pattern का भी संकेत दिया कि भी यह हम flag pattern और bullish flag pattern मनता है तो market थोड़ा bullish भी जा सकता है तो यहां पे market sideways signal दे रहा है लेकिन 25,430 का level नहीं तोड़ेगा हम लोग trap नहीं होंगे इस चीज़ को ध्यान रखिएगा यह है nifty का level अब bank nifty को देखेंगे क्या bank nifty कहीं bullish तो नहीं बता रहा है तो bank nifty भाई यही same scenario है bank nifty का भी bank nifty को देखेंगे bank nifty भी बड़िया 52,000 का level चलके तो तोड़ पाया नहीं अब इसको 52,000 का level तोड़ने के लिए इसको चीज़िए gap up और bank nifty next जो powerful resistance है वो है bank nifty का 52,300 और उसके बाद जो लेवल है 52,400 उसके बाद important लेवल है 52,500 का जब तक 52,000 का लेवल नहीं तूट जाता इसको मैं तोड़ा 52,000 पे ले जाता हूँ जब तक 52,000 का लेवल नहीं तूट जाता हम bullish नहीं हो सकते वैसे अभी bullish है वैसे अभी bullish है इस bullish को कैसे capture करेंगे हमें देखना है HDFC बैंक और HDFC बैंक अपसाइड जाके एक बियरिश एंगलपिंग बनाया तो यह भी आज के लेवल मार्केट के आज के मतलब हाई लोग के अंदर ही है HDFC बैंक भी और ICC बैंक की बात करता हूं तो यह भी एक sideways का संकेत दे रहा है कि बैंक निप्टी भी अपना sideways range में open होने की कौसिस करेगा तो बैंक निप्टी के यही लेवल रहेंगे डबल टोप का भी देने की कौसिस कर रहा लेकिन जब तक यह लेवल टूटेगा नहीं हम फायर नहीं करेंगी इकाउन अजार आट सो अर तीस का लेवल टूटेगा तो हम छोटे से लेवल विजाएंगे जो की है बैया लेवल लेवल तक इंग अजार पांसो चालिस का लेवल यह रहने वाला है यह हो गया अपना बैंग निप्टी का लेवल ईजाएंगे के करने की कोशिश की है रेंड से बाहर निकला थी तो बाहर निकला था पंद्रा मिन टाइम प्रेम पर ओर इसने विट्न अ है और अपन एस को डे टाइम प्रेम पर देखते हैं कि यह ओल टाइम हाई पर है तो देखते हैं हलका साइडवेस होके पहले यहां पर भी देखो काईस बुलिश था तो इस तरह से डोजी बना तो मार्केट गैप तो होता है लेकिन यहां पर कि तरह कर देता है तो मिड़केप निप्टी से थोड़ा हम साउधान रहेंगे कि मिड़केप निप्टी क्या करेगा टोप पर डोजी मतलब मामला गंबीर है तो इनी लेवल्स पर हम ट्रेड करेंगे जिदर भी जाएगा हम फायर करेंगे लेकिन साइडवेस में हम कुछ भी दो मुझान नहीं करेंगे बैंक एक जैसा बैंक निप्टी चलेगा वैसा ही बैंक एक्स में मज़ा आने वाला है अगर कुछ भी चेंजेज होगा तो मैं मौर्निंग में आपके साथ क्यूआ कर चायना आ भी डाटा आने वाला यहां पर आप देखेंगे तो चाईनीज डा